दोस्तों वास्तू शास्त्र आधुनिक यूग में घर के निर्मार के समय बहुत ही महतोपून स्थान रखता है माना जाता है कि यदि वास्तू शास्त्र के अनुसार घर बनवाया जाए तो ये हमें दुख दरिदरता बिमारियों इत्यादी से बचा करके रखता है तो आईए जानते हैं संपुन वास्तु शास्त्र वो भी सिर्फ पांच मिनट में बेड्रूम हमारे घर का सबसे महतोपुन हिस्सा होता है क्योंकि यहीं हम आराम करते हैं और अपने जीवन से जुड़े निजी अनुभव शेर करते हैं हमारे जीवन का बहुत बड़ा समय एक बेड्रूम में ही गुजरता है सोते हुए गुजरता है बेड्रूम अगर वास्तु शास्तर के कोडिंग हो तो घर में शांती और खुशहाली सदय वबनी रहती है घर में बेडरूम बनाते समय वास्तु के कुछ नियमों का जरूर पालन करना चाहिए पहला वास्तु शास्त्र के अनुसार घर में बुढ़ों या मुख्य लोगों का बेडरूम साउथ वेस्ट के कोने में यानि की नरित्य कोन में होना जरूरी है और युवाओं का बेडरूम नौर्थ वेष्ट यानि के वायव्यकोण में होना चाहिए। और हवादार होना चाहिए और हमेशा मन को शांती देने वाला होना चाहिए। और हमेशा मन को शांती देने वायव्यकोण में होना चाहिए। दस्वी बात वास्तु सास्तर के मुताबिक बेडरूम में बेड के उपर चात या बीम या मोटी पती नहीं होने चाहिए। ग्यारूमी बात बेडरूम में पढ़ने वाले का मूख नौर्थ या इष्ट में अच्छा माना जाता है। अपने इष्ट देव से समवाद साधने और उन तक अपनी बात पहुँचाने के लिए पूजा अस्थल बहुत उपयोगी होता है। घर छोटा हो या बड़ा हो। हिंदु धर्म के अनुसार घर में मंदिर के अस्थापना जरूर करने चाहिए। मंदिर का अस्थापना करना जितना जरूरी है उससे विजादा जरूरी है उसका सही दिशा में होना। इस स्थिती में सही जगह पर आप अस्थान देंगे घर में तभी आपके जीवन में आपको उचीत स्थान मिल पाएगा वास्तु के अनुसार जीवन को सुखे और सकारात्मक बनाने के लिए बहुत से टेप्स हैं घर में पूजा अस्थल कहां बनाना चाहिए पहली बात नौर्थिष्ट जी हाँ घर में पूजा अस्थल की अस्थापना जब भी कीजिए शान कोण में ही कीजिए नौर्थिष्ट में ही कीजिए बेश्ट होता है हमेशा ध्यान रखे पूजा करते समय ध्यान रखे हमारा साउथ में नहीं होना चाहिए क्योंकि इश्वरिय सक्ति नौर्थ इस्ट से प्रवेश करके नरित्य कुन यानि कि वेश्ट साउथ से बाहर निकलती है इसलिए नौर्थ इस्ट दिशा में मंदिर होना अत्याधिक शुप माना जाता है अब आईए किचेन के बारे में जानते है और यहीं पर भोजन बनता है इससे घर में रहने वाले लोगों को भोजन मिलता है अगर इसमें कोई दोश आ जाये तो घर के लोग कभी खुश नहीं रह पाते हैं घर के लोग अक्सर बिमार रहने लगते हैं घर का मुखिया मानसिक तनाव में रहने लगता है तो आईए जानते हैं कुछ आसान से किचन से जुड़े हुए वास्तु टिप्स के बारे में पहली बात वास्तु सास्तर के अनुसार किचन हमेशा साउथ इस्ट यानि के अगनिय कोण में होना चाहिए दूसरी बात किचन में खाना बनाने वाले का मूख इश्ट यानी की पूर्वदिशा में स्रिष्ट होता है। तिसरी बात दिवारों में दरारे आने पर उसकी मरम मत देर नहीं करनी चाहिए। तुरंत करानी चाहिए। किचन हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। चौथी रात में सोनी से पहले किचन की साफ सफाई अच्छे से कर लेनी चाहिए। पांच भी बात जूठे बर्तन वास बैशन में कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। सुबह और शाम को भोजन बनाने से पहले किचन में धूप जरूर जाए इस बात का ध्यान रखिए। छठी बा है और इससे लाव मिलता है घर को परिशानियों और बिमारियों से बचाने के लिए शोचाले बनाते समय वास्तु सास्तर का बहुत ध्यान रखना चाहिए। वास्तु सास्तर के मुताविक घर में शोचाले बनाने के लिए सबसे उत्तम स्थान साउथ वेश्ट और साउथ ह चास्तर की द्रिश्टी से घर के मध्यमें, साउ थेष्ट दिशा में या नौर्थेष्ट दिशा में टोएलेट तो समझे घर में बिमारीयां होंगी परिशानियां आएंगी बहुत सी दिक्कते आएंगी इसलिए नहीं बनाना चाहिए इन जगों पर तीसरी बात शोचाले या बाथरूम का दरवाजा दक्षन दिशा को छोड़ करके अन्य किसी भी दिशा में बनाया जा सकता है चोथी बात वास्तु शास्तर के अनुसार टोईलिट की सीट साउथ नौर्थ फेस में होनी चाहिए पांचवी बात शोचाले या बात्थरूम में नल उत्तर पुर्व दिशा या पश्चिम दिशा में रखना उच्चत माना जाता है अब आई ये कुछ और बातों पर ध्यान देते हैं पहली बात घर में सिणियां हमेशा क्लोकवाइज होनी चाहिए दूसरी घर की हाई पीक वॉल हमेशा दक्षिन पश्चिम होनी चाहिए यानि कि उंची जो होती है सबसे दिवाल वो इसी दिशा में होनी चाहिए तिसरी बात घर में खाली जगह नौर्थ इस्ट से ले करके नौर्थ वेस्ट तक छोड़नी चाहिए चोथी बात घर में ड्रोइंग रूम नौर्थ इस्ट या नौर्थ वेस्ट में बनाना अच्छा रहता है पांच वार घर में कोई भी कांटे दार दूध निकलने वाले पेंड पोधे नहीं लगाने चाहिए तो इस प्रकार से आप अपने घर के वास्तू दोशों को दूर कर सकेंगे यह वास्तू टिप्स जो है आप अपने घर में अब मिला लीजे कि कहां कहां पर दोश में है अगर दोश है तो उसको करेक्ट कर लिजे बहुत जरूरी है फिर आपके जिवन में अगर परिशानी आ रहा है किसी प्रकार की बाधा आ रहा है दिकत आ रहा है सफलता नहीं मिल रही है घर में ग्रेह क्लेश है तो उससे मुक्ति मिल जाएगी आज की वीडियो रही ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्य हम से अमले करके आते रहते हैं इसी नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कोन कर लीजिए फिलहा पुलिके उम नमस्चिवाई हर हर महादेश